दोस्तों, आप नर्सरी से अगर नींबू का पौधा ला रहे हैं तो आप ऐसा नींबू का पौधा लाइए जिसमें एक दो फल लगे हुए हैं, क्योंकि अगर फल नहीं लगे होंगे उसमें तो आपकी पौधा जो है अभी ग्रोथ नहीं करेगा, उसमें एक दो साल लग जाएंगे आपके ग्रोथ करने में। तो आप अगर नींबू का पौधा ला रहे हैं तो उसमें एक दो फल लगे हुए हों, इस तरीके का पौधा लाएं। और इस तरीके से अगर आप नींबू के पौधे की जो मैं बता रहा हूँ आपको उसकी देखभाल करेंगे तो आपके पौधे में भी देखिए कितनी ढेर सारी मात्रा में फल लग जाएंगे। देखिए मेरे पौधे में हर ब्रांच में दो या तीन फल आए हुए हैं और कोई कोई ब्रांच ऐसी है जिसमें आठ दस फल लगे हुए हैं। और इसमें देखिए फूल भी आ रहे हैं, फूल भी आपको हर समय दिख जाएंगे, इसमें फूल और फल हमेशा लगे रहते हैं। ये नींबू का पौधा जो है बारहमासी नींबू इसमें हर समय बने रहते हैं। तो अगर आपको भी ऐसा पौधा चाहिए तो आप नर्सरी में जाकर ये बोलेंगे उनसे कि बारहमासी नींबू का पौधा दे दीजिए। तो आप बारहमासी नींबू का पौधा लगाएंगे तो उसमें हमेशा जो है फूल ये फल लगे रहेंगे। तो और नींबू के पौधे में आप सबसे पहले जो आप लगाते हैं तो उसको एक बड़े पॉट में लगाइए, क्योंकि आप गमले वगैरह में लगाएंगे तो उसमें दो चार नींबू खिलेंगे, दो चार नींबू ही के फल बनेंगे, उससे ज़्यादा फल नहीं बन पाएंगे। ये देखिए ये नींबू का पौधा, ये जो फल है ये पक गया है, देखिए ये टूट गया था, मैंने हल्का सा टूटा था, मैंने इसको निकाल लिया है। तो इस तरीके से आप नींबू के पौधे में अगर लगा रहे हैं तो उसको बड़े पॉट में लगाइए। जैसे मैंने देखिए ये बाल्टी में लगा रखा, बीस लीटर की बाल्टी है, इसमें लगा रखा। उसके बाद मैंने इसकी एक दो बार प्रूनिंग कर दी है। उसके बाद इसमें देखिए नई ग्रोथ आनी स्टार्ट हो गई है। ये यहाँ से मैंने प्रूनिंग करी तो उसमें यहाँ से नई ग्रोथ आ गई है। नई ग्रोथ आएगी तो इसमें नए जो ब्रांच निकली है इसमें अच्छे फल लगेंगे और फूल भी इसमें अच्छे आएंगे, क्योंकि जो पुरानी ब्रांच है उसमें एक दो फल ही लग पाएंगे अब आगे को। तो इसलिए मैंने इसकी प्रूनिंग कर दी थी, कई जगहों से कर रखी, देखिए यहाँ से भी कर रखी और इसमें भी जो है नई ब्रांच आ गई है कई जगहों से। तो आप जब नींबू के पौधे को थोड़ा आपका बड़ा हो जाए, तीन चार साल का हो जाए, उसके बाद उसकी आप प्रूनिंग करते रहिए टाइम टाइम पर। अगर हर साल उसकी प्रूनिंग करेंगे तो उसमें जो है नई ग्रोथ स्टार्ट होगी और उसमें नए जो फल हैं वो नई ब्रांच में ज़्यादा फल लगेंगे, क्योंकि पुरानी ब्रांच में कभी फल लगते हैं फिर। और इसमें जो है आप गोबर की खाद हर दस पंद्रह दिन में यूज करेंगे, ऑर्गेनिक होती है गोबर की खाद। आप अगर केमिकल यूज करेंगे तो आपके पौधे में की ग्रोथ तो अच्छी होगी कुछ टाइम तक, लेकिन कुछ टाइम बाद वो जो पौधा है ख़राब होने की स्थिति में आ जाएगा। तो आप उसमें गोबर की खाद का यूज करिए। कभी भी जब मिट्टी इसकी बना तैयार करते हैं तो उसमें भी गोबर की खाद 50% गोबर की खाद मैं कहता हूँ हर पौधे में 50% आप गोबर की खाद यूज करिए। गोबर की खाद ऑर्गेनिक के साथ साथ आपको जो पौष्टिक भी होती है पौधों के लिए, उससे जो फल बनते हैं, फलों का साइज़ भी बढ़ता है और फल भी अच्छी मात्रा में आते हैं पौधे में। तो आप गोबर की खाद यूज करिए। हर दस पंद्रह दिन में इसमें आप नींबू का पौधा आपने लगाया है किसी भी चीज़ में तो आप उसमें कम से कम सौ ग्राम हर दस पंद्रह दिन में गोबर की खाद यूज करिए। गोबर की खाद से मिट्टी भी पोरस बनती है और पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होती है। अगर मिट्टी पोरस बनेगी तो उसमें जो जड़ें हैं वो अच्छे से फैलने को उसको जगह मिलेगी, जिससे कि उसकी ग्रोथ अच्छी होगी। तो इस तरीके से आप इसको गोबर की खाद दीजिए हर दस पंद्रह दिन में और पौधे को हमेशा धूप वाली जगह में रखिए। अगर आपने ज़मीन में लगाया तब भी उसको धूप वाली जगह में ही रखिए और अगर आप पॉट में लगा रहे हैं, कोई गमले वगैरह में लगा रहे हैं तो आप ऐसी जगह पर उसका चयन कीजिए जहाँ पर को उसको पूरे दिन की धूप मिल सके। कम से कम पाँच से छः घंटा अगर इस पौधे को धूप मिलेगी तो आपके जो फल वाले जो पौधे होते हैं कोई भी, उनको अगर धूप में रखेंगे पाँच छः घंटे की तो तभी उसमें जो फल हैं अच्छे बनेंगे और उनकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। और इसमें जो पानी की मात्रा है, आप पानी दिन में एक बार तो ज़रूर दीजिए। और गर्मियों के दिन है तो गर्मियों के दिनों में आप देख लीजिए, अगर मिट्टी में मॉइस्चर नहीं बन रहा है तो आप उसमें पानी दे सकते हैं दो बार। और जाड़ों के दिनों में आप इसमें एक बार पानी दीजिए और देख लीजिए मिट्टी को कम से कम एक डेढ़ इंच जो गहराई में देख लीजिए मिट्टी कितना पानी है इसमें। अगर पानी की मात्रा है, थोड़ा मॉइस्चर है मिट्टी में तो आप इसमें पानी कम दीजिए। तो इस तरीके से आप नींबू के पौधे की देखभाल करेंगे तो आपके पौधे में भी इस तरीके से ढेर सारे फल और फूल बनेंगे। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? मैंने जो बनाया है, इससे रिलेटेड मैंने नींबू के पौधे से रिलेटेड कई वीडियो बना रखे जिसमें मैंने किस तरीके से नींबू के पौधे को लगाया जाता है और किस तरीके से उसकी देखभाल की जाती है, सभी बता रखा है। तो अगर आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा है तो आप इसको शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में, जिससे कि अगर वो नींबू का पौधा लाने की सोच रहे हैं तो वो किस तरीके से नींबू के पौधे को अपने गार्डन में लगाएँ, वो सब जानकारी इससे मिल सके। धन्यवाद।